हाई अब्रिवान मैं हूँ आसे मौर इस वीडियो में मैं आपको 55 इंग्लिश के ऐसे फिकराद सिखाने वाला हूँ जिने सीख कर आपके लिए इंग्लिश में क्वेस्चन करना हो जाएगा बहुत ही आसान हमारे साथ योँ ही बासानी उर्दू से इंग्लिश सीखते रहने के लिए अभी हमारे चैनल को कर लिजिए सब्सक्राइब और साथ में लगे बैल बटन को भी प्रेस कीजेगा ताके आपको हमारी आने वाली वीडियो टाइम पर मिलती रहें क्या की इंग्लिश है वाट और अगर हमें सिर्फ इतना पूछना हो क्या तो बात यहीं पर खत्म वाट वाट क्या चल रहा है क्या हो रहा है सब कैसा चल रहा है की इंग्लिश क्या है वाट सब वाट सब वो क्या है वो की इंग्लिश है दाट वो क्या की इंग्लिश है वाट सब्स दाट वाट सब्स दाट यह क्या है यह की इंग्लिश यानि जिसकी तरफ आप उंगली नीचे की तरफ करके यानि बिल्कुल साथ पड़ी चीज की तरफ इशारा करें तो आप this का use करेंगे और that कहां पर use करेंगे वो यानि दूर पड़ी है ठीक है और this का मतलब ये साथ ही पड़ी है ये, ओके what's this क्या हुआ होना की इंगलिश क्या होती है happen तो क्या हुआ की इंगलिश होगी what happened कितने कितने हम यहां पर तादाद के लिए यूज़ कर रहे है how many how many दोस्तों जब आपने मिकदार यानि quantity में पूछना हो कितना कितनी या कितने तो आप इंगलिश में पूछेंगे how much और अगर आपने किसी चीज की कीमत पूछनी हो और आपने ये फिकरा यूज़ करना है कितने हुए यानि कितने रुपे हुए तो आप उसकी कीमत पुछने के लिए क्या यूज़ करते हैं how much तो कीमत पुछने के लिए भी और मिकदार पुछने के लिए भी आप ये ही यूज़ कर सकते हैं how much ठीक है अब आगे बढ़ते हैं कितनी देर कि English होगी how long और कितना लंबा इसकी English भी यानि लंबाई जो physically लंबाई है उसकी English भी होगी how long कितनी बार यानि दिन में कितनी बार, घेंटे में कितनी बार, week में यानि हफते में कितनी बार इसकी English होगी how often या आप इसमें T को भी pronounce कर सकते हैं, ठीक है, आप कह सकते हैं how often, ठीक है, ओके, कितना दूर, how far, how far, तो यहाँ पर distance के लिहाज से आप बात कर रहे हैं, how far, कितना दूर, कितना पुराना, how old, how old, कितनी उम्र है, यह पूछने के लिए, आप English में यह फिकरा यूज कर सकते हैं, how old, या इसके साथ, how old are you, और अगर किसी और की उम्र पूछनी हो, तो फिर, how old is he, वो कितने साल का है, उसकी उम्र क्या है, ठीक है, आपने इस तरह का फिकरा हर्गिस यूज नहीं करना, कि what is your age, यह बिलकुल गलत है, English में, यह कभी भी use नहीं किया जाता, ठीक है, वो कैसा है, यानि किसी चीज की तरफ इशारा करके पूछा जा रहा है, कि वो कैसा है, for example, घर कैसा है, how's that, how's that, और यह sometimes इस तरह से भी use किया जा रहा होता है, कि for example, कोई नजारा है, या कोई बहुत ही जबरदस्त view है, तो उस तरफ आप इशारा करके कहते हैं, how's that, how's that, cricket में भी यह बहुत जादा use किया जाता है, यानि कैसे हो गया, या यह कैसे है, okay, कितना परिशान करने वाला है, how annoying, दोस्तों यह question से जादा, अपने एक जो feeling है, वो share करने के बराबर है यह, ठीक है, यह जादा feeling share करने के लिए हाँ से use किया जाता है, how annoying, how annoying this sound is, यह sound, आवाज, कितनी परिशान करने वाली है, ठीक है, जैसे दरवाजे की sound, बार बार आ रही हो, ठीक है, तो आप कहते है, how annoying this sound is, okay, यह कौन है, who's this, who's this, यह phone किसका है, whose phone is this, दोस्तों यहाँ पर दो who's use हुए है, एक यह वाला, और दूसरा यह वाला, यहाँ पर आप यह देखिए, कि इस who's का क्या मतलब है, और इस who's का क्या मतलब है, यह वाला who's basically है, who is, जिसको हमने contraction में कुछ इस तरह से लिखा, और इसका यह वाला जो I है इसको यहाँ से हटा दिया, ठीक है, इसको यहाँ से खत्म कर दिया, तो यह बन गया who's, ओके, और यह वाला जो who's है, इसका मतलब है who is, यह यह कौन, और अगर हम इसकी तरफ आएं who's, तो इसका मतलब है किस का, ठीक है, किस का, यह वाला किस का, ओके, कब आना है, कब आना ह When to come? क्यों जाना है? Why to go? क्यों इस्तमाल करें? क्या खासियत है इसमें? Why to use? आखर इस्तमाल करें ही क्यों? या इस्तमाल करें ही क्यों यह आपकी प्राडट्ट, आपकी चीज हमारे पास अपनी है तो जब आपने इस लहजे में बात करनी हो तो आपके तो why to use, why to use this, पढ़ना क्यों है, क्या जरूरत है पढ़ने की वैसे ही कमा सकते हैं, तो तब why to study, और पढ़ने की क्या जरूरत है, मुझे सब कुछ पहले ही आता है, मैंने स्कूल में सब कुछ पढ़ लिया है, right, मैंने पहले ही homework कर लिया है, तो क्या पढ़ूं, पढ़ना ही क्यों है, why to study, और what to study, क्या पढ़ना है, homework तो पहले ही हो गया, किसने खाया, who ate, who ate, कौन आया, who came, who came, किसे पढ़ी है, who cares, who cares, कौन जाने, who knows, किसने किया ये, who did it, who did it, वो कौन है, who's that, who's that, मैं ही क्यों, why me, why me, या अगर आपने कहना हो, सिर्फ मैं ही क्यों, तो आप यहाँ पर only का word भी, यूज कर सकते हैं, why only me, कहां बैठना है, where to sit, where to sit, कहां पढ़ना है, where to study, कैसे जाना है, how to go, how to go, कहां रहना है, where to live, where to live, किसे भेजना है, whom to send, किसे मिलना है, whom to meet, यह किसका है, whose is this, whose is this, यहाँ पर आप किसी चीज का नाम भी मैंशन कर सकते हैं, for example, whose phone is this, all right, whose phone is this, whose tablet is this, okay, वहाँ कौन है, who's there, who's there, कब जाना है, when to go, कब सोना है, when to sleep, when to sleep, कब बोलना है, when to speak, when to speak, कब हंसना है, when to laugh, when to laugh, आप कैसे हैं, how about you, how about you, जब आप से कोई हालचाल पूछ ले, how are you, तो आप से कहिए, I am all right, thank you, तो फिर आप यह पूछे, how about you, कि आप बताइए, आप कैसे हैं, कैसे शुरू करें, how to start, how to start, कैसे नाचना है, how to dance, how to dance, अब क्या, what now, कि आप English सीख रहे हैं, are you learning English, आप क्या करते हैं, what do you do, क्या मौामला है, what is the matter, what is the matter, क्या मसला है, what is the problem, what is the problem, दोस्तों यहाँ पर देखिए, आप इसको short कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ से आई हटा ये, तो यह बन जाएगा, what's the matter, और इसको भी आप इसी तरह से कर सकते हैं, आई हटाएगे, और यह बन जाएगा, what's the problem, what's the problem, तो यह आपकी फ्लोएंसी को अच्छा करता है, ठीक है, मैं कौन हूँ, who am I, who am I, कौन हंस रहा है, who is laughing, अब कौन, who now, कहां जाना है, where to go, कहां सोना है, where to sleep, और कुछ, anything else, वो क्या है, what is that, what is को, अगर आप कुक्ली प्रणाउस करना चाहें तो बोलिए, what's that, किस के लिए, for whom, for whom, फिर क्या, then what, अब क्यों, why now, क्या पकाएं, what to cook, क्या पढ़ें, what to study, और क्या, what else, ऐसा क्यों, why so, तो क्या, so what, आगे क्या, what next, क्या करें, what to do, क्या देखें, what to see, क्या जानना है, what to know, क्या कहें, what to say, आप कहां रहते हैं, where do you live, तुम क्या चाहते हो, what do you want, आपकी तबियत कैसी है, how's your health, क्या आप ठके हुए है, do you feel tired, क्या आप जानना जाहते है, do you want to go, so my dear friends, this is it for today, we'll be talking in the next video, take care, bye for now.